Hello friends, welcome to my youtube channel आज मैं एक नए वीडियो लेकर आया हूँ इस वीडियो में हम एक sign-up form बनाएंगे जिसमें के combo box plus dependent combo box जो है वो configure करेंगे आप सबने apple या google का या microsoft का form जो है sign-up form जो है वो बढ़ा होगा तो जब आप sign-up form बढ़ते हैं तो इसमें जो है वो आपको state की option select करने पड़ती है and so on के city जी या डिस्टी की तो उसी form को हम इस excel की वीडियो कोड में design करेंगे मैं आपको बता देता हूँ कि combo box और dependent combo box क्या चीज़ है यह जो country है यह एक सिर्फ अभी combo box है और बाकी के जितने भी combo box है जो state है या district है या city है यह सब dependent combo box है इसको dependent इसलिए बोलते है क्योंकि इनकी जो भी option होगी न वो हमारी हमको तब मिलेगी जो के हमारी first option जो first combo box है हमारा उसमें जो हमने selection की है उसके basis के होगी अगर हमने यहां पे यूई select किया है तो बाकी सब में automatically जो options है वो reflect हो जाएंगे अब आप यहां पे इंडिया select करेंगे तो यह जो यहां पे option है वो automatically change हो रही है तो इसको हम बोलते है dependent combo box जो कि primary combo box के उपर depend करता है तो ऐसा करते है थोड़ी सी entry डाल के देखते हैं दो entries post करते हैं फिर उसके बाद हम इस form को design करेंगे और design करने के बाद मैं फिर आपको raw data जो है हमारा dependent combo box के लिए उसके बारे में समझाना चाहूँगा और वो समझाने के बाद मैं coding start करूँगा जो raw data है वो हमने लिया है sheet number 2 पे यह वो raw data है जो हमारा combo box plus dependent combo box में display होने वाला है आपको make sure करना है कि जब आप इस sign up form को design करेंगे practice के लिए तो आपने same pattern ही use करना है same pattern का मतलब मेरे कहने का मतलब है कि अगर आपने यहां पे India लिया है तो आपने बाकी सब जगा पे भी ऐसे ही India लेना है आपने यहां पे India लिया है और यहां पे आपने इसको ऐसे कर दिया है India तो यह accept नहीं होगा वो इस coding को समझ नहीं पाएगा तो instead of typing I would suggest कि आप इसको copy paste कर लें तो चलिए entries post करते हैं दो entries post करते हैं फिर उसके बाद इसको start करते हैं प्ष्थ्त झाल प्ष्थ्त प्ष्थ्त झाल झाल इसका पास्वर्ड मैं लिखूँगा गुड लख यह मैं आपको कोडिंग के पार्ट में समझाऊगा कि कैसे मैं ने इसको क्यों है हाइट कर दिया है, टेक्स को हाइट कर दिया है अब देखे कि जब मैं इस टर्म सेंड कंडिशन को जब तक मैं इसको असेप्ट नहीं करता तक यह जो साइनफ फॉर्म है वो कंप्लेट नहीं होगा तो मैं आपको क्लियर कर देना चाहता हूँ कि यह जो फॉर्म है यह वैलिडेट कॉन्फिगरेशन से कॉन्फिगर नहीं किया गया है यह सिर्फ इफ और एल्स की कंडिशन से कॉन्फिगर किया गया है मैं इसके उपर फॉर्म वैलिडेशन की उपर एक अलग से वीडियो बनाऊंगा जिसमें पुरी डिटेल इन्फॉर्मिशन होगी कि कैसे हम फॉर्म को वैरिफाय करवा सकते हैं बिफॉर सब्लेटिंग दी एक्शॉल डेटा टू अवर डेटाबेस मां लिजे मैंने इसको अंचेक किया है और मैं क्लिक कर रहा हूं साइन अप पे तो वो बोल रहा है प्लीज फॉर्स्ट असेप्ट टर्म सेंड कंडिशन अंटिल अन्लेस मैं इसको चेक नहीं करता हूं तक यह एंट्रीज जो है वो पूस्ट नहीं होगी देखें जो हमारी एंट्रीज है बैक्ग्राउंड पर वो डिफलेक्ट हो चुकी है एक और एंट्री पूस्ट करते हैं कि लो प्वेद्ग टॉस्ट येवद्ट नहीं करते हैं कि बैंट्रीज हो चुक्तिक थाच्तिक तो करता है इंट्ट उप्वेद्ट करते हैं कि तूस्तिक वो प्यत्तिक DET तो अजयों इंट्कश मैं आट अग्वेद्ट अजयों देखें एकोद्ट एक चीज और बताना चाहता हूं कि इसकी प्रोग्रामिंग भी की जा सकते है कि जो पासवर्ड है अगर ये मैच नहीं कर रहा है हमारा इसके साथ या ये वाला जो पासवर्ड है वो इसके साथ मैच नहीं कर रहा है तो इसकी भी प्रोग्रामिंग की जा सकते है बट मैंने इस पूडिंग में ये प्रोग्रामिंग नहीं की है जी कि एंक्री जो है वो बैक्ग्राउंड में ससेक्सफली पोस्ट हो चुकी है चै के लिए स्टार्ट करते हैं इसका चै 즐ga उसके लिए मरे को कहा बना नही फाइल बनाने पड़ेगी के अउपर जो बी है मैं स्टार्ट से वो in the करो भूग अर्ल हो आप सब की इस के लिए मैंने लिज़ें है वो दिस्क्रिप्शन серь के प्र मैंने कि Γंणों मेरा ऊ Alors उक्राइब कर्ते हैं प्रेंद्सा करता हूं के जिए अब दूस्क्राइब करें जितना हो सकते वीडियोि आहिए पन्त आया फंद पीजा फंद लिए encry सिर्क्राइब कीजिये अगर आप हो यह informative है और यह आपको किसी और के साथ शेयर कर सकते हैं तो वीडियो को शेयर करना ना भूलें प्लीज थैंक यू वो जो फ्रेंड्स जो पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं और जिनको बेसिक नॉलेज में है कि कैसे एडवांस यूजर फॉर्म बनाया जाता है तो आप प्लीज मेरे पुराने वीडियो चेक कर लें जहां पर मैंने सिंपल लेवल की जो यूजर फॉर्म क्रेट किये है इसमें मैंने डीटैल्ड आपको एक्स्वें किया है कि कैसे हम जो है कैसे हमको जो यूजर फॉन है वो प्रेट करना चाहिए अभी यह जो फाइल है वो %XLSX अगर मैक्रोणियबल करना है तो इस फाइल करने पड़ेगए तभी माइक्रोडिग वो काम करें के otherwise simple file में यह recording काम नहीं करेगी जो beginner है शायद उनको यह tab अपने Microsoft Office में ना दिखे क्योंकि इसको आपको specially जाकरके इनेबल करना पड़ता है programming के लिए जो कि इनेबल होती है File Option Customize Ribbon और यहां पर आपको Option ढूननी है इसको आपको यहां पर मिल जाएगी इसको आपने चेक करना है और हो के प्रेस करना है तो वो जो है वो Option जो है वो आपको यहां पर आना अपीर हो जाएगा अब मेरी परानी वीडियो जिरू चेक कर लें जिसको अगर डाउट हो कि कैसे इसको डेवलेपर टैब को नेवल किया जाता है हमने क्या करना हमने एक निया यूजर फॉर्म बरना गया है उसके लिए हमको जाना है इंसर्ट पे और क्लिक करना है यूजर फॉर्म पे लिए टूल बाक्स अगर यहां पे नहीं डिस्प्लेई हो रहा है तो उसको आप यहاं से जाकर के भी डिस्प्ले करवा सकती करवoden कर भी करका करव Plays कर पना करत कर दो कर दो कर दो है था कर दोंगा कर दो कर दो रहता है सब्सकिए और रलो ए फॉडत मांकर और वछ, कि ठा पक यद ए मांकर box प्रेवार कि टें पुछान फार भूला न में खूला में खुछान वाला न वाला न दोना का सिपड़ जा है झाल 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 चलिए रोड डेटा माप फीड पर दिखा रहे हैं इसको मैं ऐसा गटते हैं कि उस डेटा को एज़ टीजी कॉपी कर लेते हैं यहाँ पर पुरानी वाली फाइल से आपको मेक्शूर करना है कि जब आप इसको काफी पेस्ट कर दें तो आपने इसको बन से ही स्टार्ट करना है आपको करतरो है कि आपको कर दो है जब आपको कर दो धिसको बना है पेस्ट भी कहां करना है, शीट नमबर टू पे, वो बाद में हम इसको हाइट कर सकते हैं, हमारे पास तीन डिपेंडेंट बॉक्स हैं और एक कॉंबो बॉक्स है, कॉंबो बॉक्स में तो हमने जो है वो कंट्री सेलेक्ट किये हैं, अभी देखिए जो कंट्री है वो हमके कितने डिस्प्ले होंगे, कि डिस्प्ले होने चाहिए, सिर्फ 5E डिस्प्ले होने चाहिए, अब यह जो है state, state के बाद यह तो है हमारा first dependent combo box और यह है हमारा second dependent combo box और यह हमारा last वाला combo box यह हमारा हुआ city अगर आप इसमें और कंट्री या स्टेट या डिस्टिक या प्लेस आप अड़ करना चाते हैं तो आप कर सकते हैं इसमें कोई इसमें नहीं है और प्रोग्रामिंग में भी कोई भी फॉल्क नहीं आएगा करेंगे मैं आपको दिखाँगा कि कैसे था प्लेस आड़ कर सकते हैं कैसे एडिस्टिक याद कर सकते हैं पर अपनी टैस्टिंग के दिए हैं अब दिख सकते हैं कि यह जो कंट्री है वह वहाँ वहाँ पे रिफ्लेक्ट करेगा जहां जहां पे यह कंट्री जो है अब यह देखिए पंजाब पंजाब के अंदर जितने भी डिस्ट्रिक हैं वह तभी रिफ्लेक्ट करेंगे जब उनकी जो कोडिंग है वह इससे यहां पे मैच करती होगी यह वाली कोडिंग इससे मैच करती होगी वहाँ पे आपने कैट्रिल लिखा है यहां पे आपने कुछ और लिखा हुआ है तो वह कोडिंग जो है वह काम नहीं करेगी वह मिसमैच हो जाएगी तो पंजाब के अंदर जितने भी डिस्ट्रिक आते हैं वह सब रिफ्लेक्ट ह नहीं होगा तो चलि स्टार्ट करती है इसका कोडिंग पार्ट करें पार्ट झाल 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 बस्विद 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 अल्राइट अभी तक कि ये प्रोग्रामिंग जो है वो हमारी successfully upload होनी चाहिए उसके बाद हम configure coding करेंगे configuration के लिए dependent box और dependent combo box इसको अपलोड नहीं था वो अनलोड था देखिए पीछे बेक्ग्रांड में जो है वो coding reflect हो चुकी है that means coding is successful चलिए configure करते हैं अब combo box की programming को करने के लिए आपको क्लिक करें और यहां के code जो है वो मैं type करूंगा आप चाहें तो इस code को copy paste कर ले जो मेरी description link पे मैंने जो file दी हुए वहां से शुक्रूंग कर दो आपको कु?!" कुछब झाल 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 यह जो कोडिंग है वो हमारी first combo box के लिए त्धा प्रिक्माग प्रिक्राव प्रिक्टप्राइब यह प्रिक्टप्टप्राइब आपको कमबोक्स 2 आपको कमबोक्स 3 same as it is programming करनी है हमने next dependent कमबोक्स किनी आपको कमबोक्स 2 हमें देखते हैं इतनी programming हमारी successful है तरक्रम कमबोक्स programming हमको user form activation में हमको programming करनी पड़ेगी जिज़र form activation के लिए हमको अचा हम एक चीज़ आपको note करवा देना चाहता हूं कि यह जो programming है हमने combo box के लिए की है यह वाली programming हमारी combo box के लिए है यह वाली programming हमारी first dependent combo box के लिए थी जो कि है हमारा state all right यहां पर जो next option हैगी वो हमारी होगी इस street और यहां पर जो चीज़ होने वाला है वो होगा city i think all done तो यह जो programming है वो है हमारी first dependent combo box जो थी है हमारा state और जो यह है हमारा second dependent combo box जो कि है हमारा district और city के लिए हमको programming करने की ज़रूद नहीं है इसको save करते है और user form activation पर जो हमको programming करने है वो coding वहां पर या कर टाइप करते है user form करते है जो झाप करते है करते है करते वा वॉ करते है झाल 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 ये प्रोग्रामिंग जो है वो हमारी इंप्लीमेंट होगी उसर फोर्म के एक्टिवेशन पे प्रोग्रामिंग झाल प्रोग्रामिंग प्रोग्रामिंग झाल प्रोग्रामिंग प्रोग्रामिंग झाल प्रोग्रामिंग झाल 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 तो ये जो प्रोग्रामिंग वो हमारी यूजर फोर्म एक्टिवेशन के लिए हो चुकी है प्रोग्रामिंग देखें जूजर फॉर्म जो है वो एक्टिवेट होते ही उसमें जो अपनी प्रोग्रामी है वो स्टार्ट कर दी है अब जो है वो स्टार्ट है वो अद्स के दिपन्डेंट प्रिदिंद्स की फ्लग में वह दीखती की वो रिफ्लेक्ट हुई है यह यह यहां यहां पे प्रॉबम और कहीं आ कहीं गुल करीखें और आया ऊसकुन चंपार नहीं नहीं है मैंने जो है वो डिस्टिक जो है वो एड नहीं किये थे इसलिए वो जो यहां पर आबोदाभी का जो ऑप्शन था वो इसलिए जो है ब्लैंक का रहा था यहां पर प्रोग्रामिंग की हुई है लेकिन इसका लिंक प्रॉपर्ली सेट अप नहीं हुआ है तो इसको जो है वो मेरे को रिजॉल्व करना पड़ेगा झाला सैटली सेटली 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 से वो म tw家 थीड़ी में हा ही जुआ है वो झाला से यहां है झाल झाल पर यहां पर city नाम की कोई option नहीं है, यहां पर place लिखा हुआ है, तो I think यही problem है कि वहां पर मैंने place की भी जाए city लिख दिया है यही वह reason है कि coding जो है वो detect नहीं कर पाई हमारे content, because यहां पर मैंने city लिखा हुआ था, और city जो है वो वहां पर sheet no.2 में कहीं भी नहीं दिखाई दिया, कहां पर e-colony में तो मैंने स्टार्टिंग में भी आपको कहा था कि अगर programming हमारी wording है वो अगर exactly match नहीं होगी हमारी coding से, तो वो reflection नहीं आएगा dependent combo box में, वही मैंने mistake ही थी, और I think यह mistake जो है वो आप लोगों के लिए useful रही, आपको पता चल गया है कि कैसे हमारा wording और coding जो है, वो exactly match करना चाहिए चल भी ट्राइ करते हैं कि यह प्लेस वहां पे reflect हुआ है या नहीं पर्फेक्ट देखिए थोड़ी जिर पहले हमने try किया था कि यहां पे जो है वो आपधवी का reflect नहीं हो रहा था, देखिए यह coding की problem नहीं है, यहां पे मैंने entry ही नहीं डाले है तो चलो एक entry डालके दिखा देता हूँ आपको और आपको भी समझ में आ जाएगा कि कैसे जो वो हमारा raw data है हमारी dependent आपको आपको समझ में आ जाएगा हमारा कंट्री है UAE और UAE में है अब उदाभी है वोहहाँ है नहीं है जापको प्रप्राइं अब हमको देखना यहां पर है कि वह कौन सी फील्ड होगी जहां पर हमको एंट्री कर लिए कर लिता हमको कि अब हमको एंट्री कर लिए ठाई। कि अब कर लिता है पैसला कर लिता है झाल झाल अब हमको इसके नीचे यूज है वो प्रोग्रामिंग करने पड़ेगी इंसर्ट मैं एड़्वाइज परता हूं कि आप कॉपी पेस्टी करें झाल मैं एड़्वाइज झाल मैं एड़्वाइज झाल मैं एड़्वाइज झाल कि देखते हैं कि वहां पे जो पहले आप तबी के अंदर जो हमको सब आप्शन से नहीं मिल रही वह हमको क्या तबी आपे रिफलेक्ट हुई है या नहीं हुई है यह देखें जो एंट्रीस है वह अब प्रॉपरली रिफलेक्ट कर गई है फ्रेंड्स आय होब कि आपको यह जो हरायर की है हमारी डिपेंडेंट कॉंबो बॉक्स की शीट नमबर टू यह आपको अच्छे से समझ में आ गई है और अगर आपको कोई डाउट है तो आप मेन्यू प्लेट करके देख लें इसको एक्सल फाइल में तो आपको समझ में आ जाएगा कि देख ली क्या है यह और कहां पे और किस जिखा पी आपको जाकर के एंट्रीज पोस्ट करने हैं यह थिंक यह फॉर्म को बनाने के लिए हमारी अब लास्ट ऑप्शन जो है वो रहे भी यह है चेक बॉक्स को कॉन्फिगर करने के तो चलिए चेक बॉक्स को भी कर जाते हैं यह चेक बॉक्स जब तक यह चेक बॉक्स चेक नहीं होगा तब तक यह जो हमारा फॉर्म है वो कंप्लेट नहीं होगा इमिन एंट्रीज जो है वो पोस्ट में होगी यह कोई हमारी फॉर्म वैलिडिशन नहीं है मैं रिपीट करूं वैलिडिशन नहीं है यह स शायद एक और वीडियो बनाऊंगा उसमें आपको डिटेल्ड इंफोर्मिशन जो है वो शियर करूंगा लाश रिधाई रहाँ झाल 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 चली चली एक्ट de एक्टड में बूस्ट करकी बड़ती ये एंद जो मेरा ठालती ये जो मरा टाव था भूवरो चकार कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो करते हैं इसको साइन अप करने की नहीं होना चाहिए क्योंकि हमने अभी तक चेक बॉक्स टर्म सेंड कनिशन जो है वह सब्सक्राइब कर दो कर दो कार में अप्सक्राइब कर दो दूदिए कि इसको स्ट करता हूं तो एंट्री जो है वो बैक्ड्राउंड पर पोस्ट हो जानी चाहिए कि जो एंट्री है वो सक्सेस्फुली पीछे पोस्ट हो चुकी है यहां पर एक चीज पेंडिंग है जो में को टेक्स बॉक्स जो है उपर लेकर आना है थोड़ा से साइन अप फॉर्म के लिए हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 ह झाल झाल पर्फेक्ट थिक्षे पूरा फॉर्म जो है वो रिडी हो गया है I hope के यह वीडियो आपके लिए informative रही इंटरम्स आप उडर्सेंदिंग the combo box and how does the dependent combo box works and if you liked my video please do subscribe my channel और जितना हो सके इस video को शेर कीजे thank you very much for giving your time and watching my video thank you